दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Aaj Ki Baat के साथ मैं Urmilesh. आपको याद होगा, ये बात है सितंबर 2022 की। सितंबर 2022 में Nitish kumar भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर महागठबंधन की सरकार बना चुके थे और नए गठबंधन सहयोगियों की उनके दिमाग में तलाश भी थी, नई मोर्चेबंदी का एक सपना भी था जो अब भी होगा। उस वक्त उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण बयान दिया था जिसकी बहुत चर्चा हुई थी मीडिया में, सियासत में और समाज में भी। उन्होंने, पत्रकारों ने जब उनसे पूछा कि क्या थर्ड फ्रंट फिर बनेगा, तो उन्होंने कहा थर्ड फ्रंट नहीं, मेन फ्रंट बनेगा। ये Nitish kumar के शब्द हैं, मेन फ्रंट बनेगा, यानी भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध एक बड़ा फ्रंट, एक व्यापक मोर्चेबंदी की उन्होंने परिकल्पना की थी और उसको ही मेन फ्रंट कहा था जिसमें सभी होंगे। लेकिन दोस्तों, सितंबर 2022 से लेकर अब तक, यानी छह महीना का लगभग कार्यकाल ये हुआ है, ये समय बीता है। अगर आज आप देखें तो चीजें उस तरह कॉन्क्रीटाइज नहीं हो रही हैं, उस तरह से आकार नहीं ले रही हैं जिसकी कल्पना एक ऐसे नेता ने की थी जो हाल ही में BJP छोड़कर आए थे और जिनकी दिमाग में एक बड़ी विपक्षी मोर्चेबंदी की बात थी। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि अभी Nitish kumar और तेजस्वी यादव की पार्टी यानी जेडीयू और आरजेडी के राष्ट्रीय स्तर पर एक संभावित सह, सहयोगी अगर कोई गठबंधन बनता है तो उसमें एक सहयोगी दल के बारे में जो भी राय लोगों की बनती है उसमें Smajwadi Party को भी शुमार किया जाता है, यहां तक कि टीएमसी को भी शुमार कर लिया जाता है कि ये लोग भी, और बीआरएस जो पहले टीआरएस था उसके नेता तो स्वयं आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से चलकर बिहार आए थे और Nitish kumar और तेजस्वी यादव के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। तो इन तीनों नेताओं का जो आज सुर है वो Nitish kumar के उस बयान के बिल्कुल उलट है, काफी कॉन्ट्रडिक्टरी है। अब पिछले शुक्रवार को कोलकाता में थे Akhilesh Yadav, उनकी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी थी।
अब राष्ट्रीय कार्यकारिणी कोलकाता में वो करें चाहे चेन्नई में करें वो अलग बात है, लेकिन मुख्यतः उनकी पार्टी तो देखा जाए तो उत्तर प्रदेश की पार्टी है। तो इलाहाबाद में अगर वो कार्य कार्यकारिणी की बैठक करते या बनारस में करते या गाजीपुर बलिया में करते तो शायद उससे ज़्यादा उत्साह पैदा होता उनके नौ, नौजवानों में, कार्यकर्ताओं में, उनके समर्थकों में। लेकिन उन्होंने कलकत्ता में किया। खैर कोई बात नहीं, कल कोई कहीं भी कर सकता है क्योंकि सबकी राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा होती है। लेकिन वहां पे जाकर Akhilesh Yadav ने जो भाषण दिया, जो बातें कही पत्रकारों से, उन्होंने कहा कि BJP और Congress पार्टी दोनों के के बीच वो इक्वल डिस्टेंस मेंटेन करने करेंगे। और ये बात जो उन्होंने कही वही बात जो mamta banerjee कहती आ रही हैं। mamta banerjee और Akhilesh Yadav के सुर मिल गए, यानी Nitish kumar और तेजस्वी का जो सुर है या सुर रहा है उससे ये बेसुर हो गया मामला। अब ये सुर कब फिर पकड़ेगा या बेसुर ही बना रहेगा, यह कहना बहुत कठिन है। लेकिन दोस्तों अगर सियासत देखें आज की, हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद से जब से आप देख रहे हैं Parliament में हंगामा मचा हुआ है, उसके बाद इस बीच में Rahul Gandhi विदेश गए और Rahul Gandhi जब विदेश गए तो उन्होंने जो भाषण दिए, उन्होंने भारत में डेमोक्रेसी की जो बिगड़ती हालत है उसका हवाला दिया। इस पर भारतीय जनता पार्टी और खासकर केंद्र सरकार, उसके बड़े मंत्री, बड़े ओहदेदार सब उन पर टूट पड़े। तो इस पूरे दोनों पहलुओं को अगर आप देखें तो हंगामा देश में मचा हुआ है और इसमें भारतीय जनता पार्टी की बड़ी अहम भूमिका है। यह पहली दफा ऐसा देखा जा रहा है कि Parliament सत्ताधारी दल के कारण नहीं चल पा रही है। भले सत्ताधारी दल यह कह रहा हो कि विपक्ष जो है वो माफी नहीं मंगवा रहा है Rahul Gandhi से, इसलिए Parliament नहीं चल रही है। अरे आप जबरन किसी व्यक्ति से माफी कैसे मंगवाएंगे जब वो इस बात के लिए कन्विंस है कि जो उसने कहा वो 100% करेक्ट है? क्यों? क्योंकि Parliament में जो अहम मुद्दा था Rahul Gandhi की कथित माफी मांगने के मुद्दे के अलावा, वो था कि जेपीसी बने, यानी ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी। किस बात के लिए? तो देश के जो बड़े उद्योगपति कारपोरेट है वो Adani ग्रुप, उसके मामले में जांच कराने के लिए हिंडनबर्ग रिपोर्ट में जो चीजें सामने आई हैं उसकी जांच के लिए जेपीसी की मांग थी। लेकिन इस पर भी अगर आप देखते हैं तो इस पर भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है।
टीएमसी, भारतीय राष्ट्र समिति, भारत राष्ट्र समिति जो पहले टीआरएस थी, वो और बीजेडी का जो पोजीशन है वो काफी हिलता डुलता रहता है इस पर। टीएमसी ने जेपीसी की मांग को कभी सपोर्ट नहीं किया, या हाल के दिनों में तो देख रहे हैं कि जेपीसी पर जब भी कोई अपोजिशन की बैठक होती है, ज्वाइंट अपोजिशन मीटिंग, उसमें टीएमसी नहीं जाती। और यहां तक कि ED से जब डिमांड करने के लिए अपोजिशन लीडर Parliament से निकल पड़े थे अभी कुछ ही दिन पहले कि भाई ED Adani के मामले में क्यों नहीं कुछ करती है, दूसरों के मामले में तो इतना करती है, तो उसमें भी टीएमसी मौजूद नहीं थी। तो टीएमसी का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में जांच अगर हो रही है, निगरानी में अगर पड़ताल हो रही है या होगी तो हम उसके साथ हैं, जेपीसी के साथ हम नहीं हैं। अब उसका अपना आर्गुमेंट है। लेकिन जेपीसी के साथ जो दल हैं दोस्तों, उनमें Congress तो है ही है, आरजेडी है, जेडीयू है, एनसीपी है, शिवसेना उद्धव ठाकरे है, डीएमके है, एमडीएमके है, सीपीआई, सीपीएम, सीपीआईएमएल, जेएमएम वगैरह वगैरह, ये तमाम ऑर्गेनाइजेशन है और सपा भी है। लेकिन सपा के इस मुद्दे पर अपोजिशन के साथ होने के बावजूद Akhilesh Yadav जब कलकत्ता जाते हैं, कोलकाता जाते हैं, तो वो बदल जाते हैं और वो ममता दीदी के सुर में सुर मिलाने लगते हैं। और ममता जी बीजू जनता दल के नेता और ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से मिलने कल जाने वाली हैं, उनके साथ कुछ मोर्चेबंदी की बात हो रही है। अब बीजेडी की पोजीशन यह है कि पूरे पांच साल, बल्कि आप यूं कह लीजिए आठ साल, आठ नौ साल, वो लगातार लगातार मौजूदा मोदी नेतृत्व की सरकार जो है, मोदी जी की अगुवाई वाली जो सरकार है एनडीए की, बल्कि भाजपा की सरकार कहिए, उसके ज़्यादातर मुद्दों, बल्कि ज़्यादातर नहीं 99% मुद्दों को अगर देखा जाए तो वो सपोर्ट करती रही है। यहां तक कि उसने Parliament के एक सदन में तीनों किसान जो बिल थे कंट्रोवर्शियल, मोस्ट कंट्रोवर्शियल, उनको भी सपोर्ट कर दिया था। लेकिन बाद में उन्होंने एक सदन में जाकर के दो जो बिल थे, तीन में दो, उनका विरोध किया। आ, मैं बीजेडी की बात कर रहा था, लेकिन उन्होंने आर्टिकल 370 से लेकर के और जितने सीए से लेकर और आरटीआई में जो उन्होंने संशोधन किया सरकार ने, जीएसटी का जो मुद्दा आया, ये नोटबंदी का आया, तीन तलाक का आया, कोई ऐसा मुद्दा बड़ा नहीं है देश का जो हाल के दिनों में मोदी सरकार ने जिसको इंडोर्स किया हो, सपोर्ट किया हो, या जिस पर कानून बनाया हो, या जिस पर कोई फैसला किया हो, उस पर बीजेडी यानी नवीन पटनायक साहब की पार्टी ने उसको समर्थन नहीं दिया हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
तो अब mamta banerjee उस पार्टी के साथ अलायंस करने की बात कर रही हैं, Congress को और दूसरे जो अपोजिशन के दल हैं, खासकर सीपीआईएम, इन दोनों को एक्यूज करते हुए अनाप शनाप इनके बारे में जो भी बोलती हैं, इसके बाद वो BJP, बीजेडी के साथ अलायंस करने जा रही हैं। मेरे मुंह से BJP निकल गया, बीजेडी, सॉरी माफ कीजिएगा। तो अब इसका क्या मतलब हुआ कि जो पार्टी सत्ताधारी दल, जो केंद्र की सत्ताधारी दल है, उसके साथ जो घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई है, उसके साथ अलायंस करने का क्या तुक बनता है? या तो उसको आप अपनी ओर से प्रयास करके ब्रॉडर अपोजिशन के साथ जोड़िए, तब तो बात बनती है। लेकिन mamta banerjee इसके लिए तो नहीं जा रही हैं। लेकिन उन्हीं mamta banerjee के साथ उत्तर प्रदेश के प्रमुख विपक्षी नेता Akhilesh Yadav इस समय पूरी तरह उनके साथ एकजुटता दिखा रहे हैं और कह रहे हैं कि Congress और BJP के साथ वो इक्वल डिस्टेंस रखेंगे, बराबर का बराबर की दूरी रखेंगे। अब हमारा ये कहना है कि उत्तर प्रदेश एक, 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 अ, मैं व्याख्या के स्तर पर कह रहा हूं, अपोजिशन के नेता किधर कौन जाता है ये उनकी अपनी मर्जी, लेकिन एक जर्नलिस्ट होने के नाते और जो, जो समीकरण उभरते नजर आ रहे हैं देश में, खासकर 2024 के चुनाव के मद्देनजर, उस पर एक टिप्पणी अगर की जाए तो हमारा यह मानना है कि उत्तर प्रदेश में संभव है कि Congress के साथ Smajwadi Party के अलायंस करने में Akhilesh Yadav को समस्याएं दिख रही हों, लेकिन वैचारिक स्तर पर आप इक्वल डिस्टेंस की बात कैसे कर सकते हैं? आप ये कह सकते हैं कि भाई हम उनको उतनी सीटें नहीं दे पाएंगे जितनी उनकी एक्सपेक्टेशन है उत्तर प्रदेश में, हम उतनी ही सीटें देंगे जितनी हम चाहते हैं, क्योंकि आप मेन पार्टी हैं। और एक बार तो शरद यादव ने एक प्रस्ताव भी दिया था, हमको याद है बहुत पहले की किसी चुनाव में, कि जो क्षेत्रीय पार्टी जिस राज्य में सबसे मजबूत है उसको सर्वाधिक सीटें मिल-, मिले, और जो नेशनल पार्टी भी है और वो भी उस राज्य में काम करती है तो वो अपने नेशनल पार्टी का दबदबा न दिखाए, वो रीजनल पार्टीज की अगुवाई में उस प्रदेश में चुनाव लड़े। एक ये प्रस्ताव भी आया था और इसको काफी सीरियसली लिया गया था। लेकिन इसको फॉलो करने वाले रीजनल पार्टीज के लोग भी तो नहीं हैं। अभी आप देखिए आम आदमी पार्टी जेपीसी के सवाल पर वो Congress के साथ जा रही है, लेकिन राजनीतिक तौर पे अगर आप देखिए तो वो Congress की जो मुखालफत है उसमें सबसे आगे है। अब जो चुनाव हो रहे हैं 2024 से पहले जिन राज्यों में, मध्य प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक और छत्तीसगढ़, इन चारों राज्यों में Congress सबसे ताकतवर पार्टी है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। लेकिन इन चारों राज्यों में आम आदमी पार्टी अपने उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर चुकी है। Kejriwal साहब इन राज्यों में दौरा कर चुके हैं या कर रहे हैं।
अब इसको कौन वायलेट कर रहा है? अगर जो प्रस्ताव यह है कि भाई जो प्रमुख पार्टी है, जहां दबदबा जिसका है, उसके ऊपर छोड़ा जाना चाहिए गठबंधन का या मोर्चेबंदी का या अलायंस के समीकरण, तो इस पर तो कोई खरा नहीं उतर रहा है। फिर Congress पर ही क्यों सारी गाज गिरेगी? तो इक्वल डिस्टेंस यानी बराबर की दूरी रखने की जो Akhilesh Yadav की बात है, मैं समझता हूं इसके पीछे एक ऐसी राजनीतिक भूल भुलैया है जिसकी व्याख्या बहुत आसान शब्दों में नहीं की जा सकती है। सवाल इस बात का है कि क्या Congress पार्टी आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी द्वारा जो सवाल खड़े किए गए हैं इस देश के लोकतंत्र को लेकर, बेरोजगारी को लेकर, महंगाई को लेकर, जो संवैधानिक और प्रशासनिक संस्थाओं का जिस तरह पतन हो रहा है, उनका दुरुपयोग हो रहा है, इन सवालों पर Congress एक मुख्य विपक्षी दल होने के नाते जो सवाल उठा रही है, क्या Smajwadi Party उन सवालों से सहमत है? और अगर सहमत है तो समान दूरी कैसी? हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी और मौजूदा जो निजाम है उसको खुश करने की समझदारी हो ताकि कोई खतरा ना उत्पन्न हो। जिस तरह केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग और इस्तेमाल किया जा रहा है विपक्ष को साइलेंट करने के लिए, हो सकता है वो एक टैक्टिकल पोजीशन ले रहे हों उत्तर प्रदेश के नेता। बहुत सारे लोग ऑलरेडी साइलेंट हो चुके हैं। अब बहुजन समाज पार्टी की कभी भी सरकार के खिलाफ कोई आवाज आपको सुनाई देती है? और अगर सुनाई देती भी है तो गुड्डी गुड्डी कुछ छोटे मोटे स्टेटमेंट आ जाते हैं। लेकिन जो बड़े सवाल हैं, संवैधानिकता का जो हनन हो रहा है, बाबा साहब का नाम लेने वाली पार्टी, बाबा साहब अंबेडकर को आदर्श मानने वाली पार्टी, कांशीराम जी को के पदचिन्हों पर चलने का दावा करने वाली पार्टी बिल्कुल खामोश है। हमारे संविधान के मूल्यों के इस क्षरण पर उनको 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 जिस तरह डिमोलिश करने की कोशिश हो की जा रही है संवैधानिकता को और संवैधानिक मूल्यों को, उस पर बिल्कुल खामोश है। तो बहुत सारे ऐसे दल हैं। तो ये एक सच है आज का कि बहुत सारे क्षेत्रीय दलों को जिस तरह से केंद्रीय एजेंसियों का खतरा नजर आ रहा है, उससे भी राजनीतिक पहल उनकी रुक रही है। वो चाहते हुए भी उस तरह से उभर कर सामने नहीं आ पा रहे हैं। तो दोस्तों, आज जो बात है फ्रंट की या अलायंस की, वो अभी की बात मैं नहीं कह सकता कि भविष्य में क्या होगा। ये शायद उतना आ, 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 बहुत ही प्रौढ़ एक आ, एक जमीन नहीं है जिस पर आज रह करके ये बात की जाए। लेकिन चूंकि नेताओं के बयान आए थे और चूंकि Parliament के अंदर एक दलबंदी भी दिखाई दे रही है विभिन्न दलों की। अब जैसे हर जो मीटिंग हो रही है Parliament में विपक्ष की, उसमें Congress के साथ जो दल हैं जाने वाले वो सत्रह अठारह दल हो गए हैं। ये सत्रह अठारह दल हर मुद्दे पर Congress के साथ या Congress की अगुवाई में ये खड़े हो रहे हैं। लेकिन ये तीन दल, खासकर टीएमसी, बीआरएस और बीजेडी कभी नहीं खड़े होते। Smajwadi Party ने एक नई पोजीशन ले ली है Akhilesh Yadav जी के इस बयान के बाद कि वो कुछ मुद्दों पर तो अपोजिशन के साथ खड़े होते दिखते हैं, लेकिन साथ में ये बड़ी एक लकीर खींच देते हैं कि उनके लिए भाजपा और Congress जो है दोनों के साथ समान दूरी रखने का वो वो स्टैंड ले रहे हैं या उस पर वो कायम रहेंगे। मुझे लगता है कि जो Nitish kumar जी का पहले जो बयान आया था कि मेन फ्रंट बनेगा, मेन फ्रंट होगा, उस परिकल्पना या उस विचार के लिए ये एक बड़ी चुनौती है कि क्या ये संभव है कि बिहार की दो पार्टियाँ या तीन पार्टियाँ जिनके साथ Smajwadi Party के रिश्ते भी बेहतर हैं, क्या वो वाकई उनकी बात नहीं मानेगी और वो टीएमसी के साथ चली जाएगी, बीजेडी के साथ चली जाएगी या टीआरएस यानी बीआरएस के साथ चली जाएगी, जिनके राज्यों में उस पार्टी का कोई नामो निशान नहीं है और न उन पार्टियों का उत्तर प्रदेश में कोई नामो निशान है। तो ये बहुत दिलचस्प कहानी है जो अलायंसेस को लेकर या विपक्ष की मोर्चेबंदी को लेकर आज उठ उठ रही है। और इसके पीछे दोस्तों जो भी एक, अब जैसे आप देख लीजिए बीआरएस, बीआरएस में मुख्यमंत्री की जो बेटी हैं के कविता, वह स्वयं ED उनको लगातार बुलाया जा रहा है और उसमें भी बीआरएस की एक, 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 एक बड़ी उलझन है, बहुत बड़ी उलझन है। तो इन तमाम दलों पर जो केंद्रीय एजेंसियों की फांस है वो लगी हुई है। तो 2024 के लिए मैं समझता हूँ कि जो राजनीतिक दलबंदी का प्रश्न है वो अभी अभी क्लियर नहीं है, बिल्कुल साफ नहीं है कि क्या होगा। लेकिन मुझे लगता है कि जो विपक्ष के नेताओं की बयानबाजियाँ हैं वो जनता के बीच बहुत बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन पैदा कर रही हैं। जनता कुछ चाहती है, लोग उनके समर्थक, मैं जनता की बात कर रहा हूं जो उनके अपने समर्थक हैं, उनके बीच में बेइंतहा कंफ्यूजन फैल रहा है। और ये आज का एक का बहुत बड़ा सच है कि वो बड़े जो इश्यूज हैं देश के उन पर खामोश हैं, वो केवल अपनी बात कर रहे हैं। और हाशिए के जो प्रश्न हैं, जो बिल्कुल महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, उन पर तो वो कमेंट कर रहे हैं, लेकिन जो असल इश्यूज हैं इस देश के उन पर वो बिल्कुल खामोश हैं। और ले देकर अगर जो बोलने वाली पार्टियाँ हैं जो नेशनल इश्यूज पर, वो Congress है, वो सीपीआई है, वो सीपीएम है, आरजेडी है, डीएमके है, ये पार्टियाँ जो आमतौर पे 17-18 जो पार्टियाँ जो Congress के साथ, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि एक व्यापक जो एक समझदारी के साथ जो गठबंधन बन सकता है। अब जैसे केरल है, केरल में सीपीआईएम और Congress एक साथ गठबंधन नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा एक राज्य में लड़ने के बावजूद एक राष्ट्रीय स्तर पर राजनीति का जो समीकरण है वो हो सकता है कि बिल्कुल उसके अलग हो, उससे और अलग रहा है, कई बार देखा गया है। तो ये जो मोर्चेबंदी एक उभरती नजर आ रही है सत्ताधारी गठबंधन के खिलाफ, यानी भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के खिलाफ, वो बहुत दिलचस्प है। देखना होगा कि आगे क्या होता है और 2023 में जो विधानसभा के चुनाव होंगे उनके नतीजों से भी मैं, मैं समझता हूं कि ये समीकरण प्रभावित होंगे। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।